जय माता की। राधे राधे। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, आज नवरात्रि के पांचवें दिन मैं आपके लिए लाई हूँ माता भगवती की कथा। बंधुओं, जिसे सुनने मात्र से माँ आपके सभी दुख कष्ट दूर करेगी ही, आपको श्री कीर्ति की भी प्राप्ति होगी। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, श्री का मतलब है लक्ष्मी और कीर्ति का मतलब है यश। बंधुओं, माता भगवती की इस कथा को सुनने मात्र से माँ आपके भंडार सदा के लिए भरपूर कर देंगी। बोलो माता रानी की जय। सुचियां जोतां वाली माता तेरी सदा ही जय। भंडारे भरपूर करने वाली माता तेरी सदा ही जय। भुल्लियां नूं राह दिखाउण वाली माता तेरी सदा ही जय। जय करा शेरां वाली दा, बोल सांचे दरबार की जय। ब्रह्मा कहते हैं, सृष्टि के आरंभ में मैं कमल पर निवास करता था, सर्वत्र जल ही जल था। अनेक वर्ष बीतने पर मैंने सोचा कमल कीचड़ से उत्पन्न होता है, पर कीचड़ ठोस धरती पर रहता है, इसलिए कमल मूल को ढूंढने के लिए पानी में उतरा, किंतु पूरे एक हजार वर्ष तक नीचे जाने पर भी मुझे उसका अंत नहीं मिला। वापस आया तो मधुकैटभ नाम के दो राक्षस मेरे से लड़ने के लिए तैयार थे। उसने त्राण पाने के लिए मैंने विष्णु को जगाना चाहा, पर वे प्रगाढ़ निद्रा में लीन थे। उनसे डरकर मैं कमल नाल में जा छुपा और भगवती की स्तुति करने लगा। प्रसन्न होकर भगवती ने विष्णु को अपने तमोगुण रूप को संवृत कर लिया। विष्णु जग गए और मधुकैटभ का विनाश कर दिया। इस कथा का स्मरण करके मैं परा अम्बा के मंत्र का जप करने लगा। बहुत वर्ष जप करने के बाद मुझे आकाशवाणी सुनाई दी, सृष्टि करो। किंतु सृष्टि करने के उपकरण तो थे ही नहीं, सृष्टि किससे करूं? मैं इसी उहापोह में पड़ा था कि वहां एक स्फटिक का रतन जड़ित विमान आया। मैं और विष्णु तथा अन्य देवता वर्ग उसमें बैठ गए। विमान मन की गति से उड़ा।
वह हम सबको लेकर वैकुंठ, कैलाश, स्वर्ग आदि दिव्य लोकों का दर्शन कराता हुआ परम पावन स्थान पर ले गया। मैं विष्णु और शंकर सहित सारे देवता आश्चर्यचकित थे कि एक दूसरा ब्रह्मांड भी है जिसमें मेरा विष्णु, शंकर, इंद्र, यम, कुबेर आदि सारे देवताओं का प्रतिरूप कार्यरत था। हमारे सामने अत्यंत दिव्य मनोरम भवन था। वहां लाल, सफेद, पीले वस्त्र पहने अनेक युवतियां थीं। वे सब भुवनेशी की सेवा कर रही थी। तभी सारे देवता स्त्री रूप में बदल गए। इस पर भी उन्होंने भगवती भुवनेशी को प्रणाम किया। मैंने शिव और विष्णु से स्तुति की। जब मैंने उनके चरण स्पर्श किए तो उनके पैर के नाखून में यह सारा दृश्य दिख गया, जिसे देखकर मेरे आश्चर्य की सीमा न रही। हमारे स्तुति गान पर प्रसन्न होकर भगवती ने कहा, देवतागण, मेरे में और पुरुष में कोई अंतर नहीं है। सो हम ही सो हम है। जहाँ पुरुष है वहाँ मैं हूँ, जहाँ मैं हूँ वहाँ पुरुष है। हमारे में भेद करने वाले लोग मूर्ख हैं। जैसे दीपक और प्रकाश में कोई अंतर नहीं, दर्पण में दिखने वाले बिंब और प्रतिबिंब में अंतर नहीं, वैसे ही मेरे और पुरुष में कोई अंतर नहीं। यह प्रपंच मेरा गुणात्मक स्वरूप है। निर्गुण स्वरूप को जाना नहीं जा सकता। बुद्धि, श्री, कीर्ति, धृति, समृद्धि, श्रद्धा, दया, मेधा, लज्जा, तृष्णा, क्षमा, सुधा, पिपासा, निद्रा, तंद्रा, जरा, यौवन, विद्या, अविद्या, स्पृहा, बांधवा, शक्ति, अशक्ति, मज्जा, त्वचा, दृष्टि, सत्य, असत्य, रूपा, वाणी, परा, पश्यंती, मध्यमा आदि जो कुछ है वह सब मेरा ही विस्तार है। मेरे से भिन्न कुछ भी नहीं। मैं ही ब्राह्मी, रौद्री, लक्ष्मी, वराही आदि रूपों में इन देवताओं को क्रियामय बनाती हूँ। मेरी सत्ता में किसी भी वस्तु का अभाव नहीं। यदि सृजन के उपयुक्त द्रव्यों का अभाव होता तो मैं सृष्टि की बात क्यों कहती। क्षणिक, शून्य, नित्य, अनित्य, सकृतक, अहंकार अग्र और शाश्वत के रूप में जो कुछ दृष्टि और अनुभव में आ रहा है वह सब मेरा ही विलास है। ब्रह्मन, सृष्टि तुम्हारा कर्म है। तत्वगुण प्रधान विष्णु का तुम्हें सम्मान करना चाहिए। ये समय समय पर राक्षसों का वध करके तुम्हारी सहायता करेंगे। तुम नवारण मंत्र का जप और ध्यान करते हुए अपने कार्य में रत रहो।
विष्णु वाग्भव, कामराज और माया बीज का जप करेंगे। शिव तमोगुण विशिष्ट हैं, ये संहार के द्वारा तुम्हारी सहायता करेंगे। अत्यंत उत्कट राक्षसों का विनाश करते हुए देवताओं की घोर विपत्ति का नाश करेंगे। तुमने जो दृश्य देखा है वह मेरी सत्ता है। तुम्हें इसी प्रकार कार्य में रत रहना है, ऐसे ही लोकों की रचना करनी है। इसके लिए तुम्हें सारे उपकरण प्राप्त हो जाएंगे। मैं कारण हूँ, कार्य नहीं। कारणमयी हो जाने के कारण सगुण हूँ, किंतु पुरुष के पास जाकर परा अवस्था में निर्गुण हो जाती हूँ। नारद ने ब्रह्मा से पूछा, भगवान वह निर्गुण कैसे है? वह संसार का कारण कैसे बनती है? ब्रह्मा, उस परा अम्बा का सगुण रूप ही दृश्य है। निर्गुण स्वरूप दुर्गम्य है, उसे केवल विश्वास से ही प्राप्त किया जा सकता है। संसार की उत्पत्ति के मूल में अहंकार रहता है, इसलिए निरअहंकार कैसे हुआ जा सकता है? हमारी चेतना गुणात्मक प्रकृति से आवृत है, ऐसी अवस्था में वह निर्गुण रूप को कैसे जान सकती है? ज्ञान शक्ति, क्रिया शक्ति, द्रव्य शक्ति के रूप में वह गुणात्मक विकास को विस्तारित करती है। सृष्टि की उत्पत्ति में महत्व व अहंकार मूल रूप से क्रियाशील है। तामसी द्रव्य शक्ति से शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध ये पांच तन्मात्राएं और पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश ये पांच तत्व निर्मित होते हैं। सात्विक ज्ञान शक्ति से इनके अधिष्ठात्र देवता बुद्धि और मन से युक्त होकर पंद्रह होते हैं। श्रद्धा तीन प्रकार की होती है, सात्विकी, राजसी और तामसी। एक हिंसक प्राणी के भयावह रूप को देखकर भय प्रेरित जो श्रद्धा है वह तामसी होती है। कामातुर व्यक्ति की रूपवती स्त्री पर जो श्रद्धा होती है वह राजसी और निरुपाधि एवं शांति प्रदान करने वाली श्रद्धा सात्विकी है। तीर्थ स्नान करने की श्रद्धा श्रुति जन्य होती है, किंतु वहां जाकर भी लोग राग द्वेष से मुक्त नहीं हो सकते। राजसी श्रद्धा कहते हैं। दूसरे लोग तीर्थ पर तो पवित्र रहते हैं, किंतु वापस आकर उन्हीं पाप कर्मों में रत हो जाते हैं। यह राजसी श्रद्धा का रूप है। निष्पाप हो जाना तीर्थ का बल होता है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, तृष्णा, द्वेष, राग, असूया, ईर्ष्या, अक्षमा और अशांति ये पाप हैं।
क्योंकि इनके आने से ही पाप का उदय होता है। व्यक्ति पाप कर्म करता है, ये जब तक ना निकले दान पुण्य तीर्थ स्नान आदि व्यर्थ हैं। इनके निष्प्राण हो जाने पर व्यक्ति का मन ही तीर्थ हो जाता है। सात्विक श्रद्धा का भाव प्रकट होता है। ये गुण अन्यान्य आश्रित भी हैं और अन्यान्य अभिभव भी। किसी एक गुण के सक्रिय होने पर दूसरे गुण भी क्रियाशील हो जाते हैं। सात्विक भाव का उदय होने पर रज और तन भी प्रच्छन्न रूप से अपना प्रसार करने लगते हैं। सत्व गुण का उदय होने पर प्रसन्नता का भाव उत्पन्न होता है, जिसे मन सुख के रूप में अनुभव करते हैं। इस अवस्था में हमारे में सरलता, पवित्रता, सत्यप्रियता, श्रद्धा, क्षमा, दया, धैर्य, लज्जा और संतोष वृत्ति का भाव प्रबल हो जाता है, जिनका वर्ण श्वेत है। बोलो दुर्गा माता की जय। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।